नमस्ते आज मैं आपको इक गारंटर की लाइबलेटी की बार में बताने वाला हूए एक चेक बाउंच के सेक्षिन एक 131 नेकोशिबल इस्टूमें चेक यह एक आदमी किस दूसरे वेक्ति को एक चेक दे और वह जो चेक है वह रिटर्न हो जाये और डिसॉनर हो जाये और प जरूरी चीज यह है कि जो प्ट में जिस चीज के लिए जाये जाये वह एक लीगल टांशक्षन हो क्यूंकि सेक्षिं 133 के हिसाब से एक चेक मांट सके इसरी तभी बन सकते हैं जब वह एक लिगली रिकवरेबिल डेट है कि कोई भी ऐसा अमांट जो कानोनी तोर पर हम कान यानि कि अगर मैं किसी को चेक दे रहा हूं और वो चेक बाउन्स हो जाए तो सामने अली पार्टी मेरे पर केस नहीं कर सकती है चेक बाउन्स को क्यूंकि वह एक लीगली रिकवरबिल डेट नहीं माना जाएगा तो अब यूशली क्या होता कि commercial transaction में तीन पार्टी होती है जो लोन ट्रांजक्शन वगर रहा होता है उनमें तीन पार्टी होती है सबसे पहले ही तो होती है बैंक के financial institution जो लोन दे रही है या कोई repayment में कोई गडबड हो गई वो repay नहीं कर पाया तो उस तिथी के अंदर गैरंटर जो है अपने जेव से लोन का भुकतान करेगा बैंक को वापिस तो इस तिथी के अंदर बैंक क्या करती है जो financial institution होते हैं वो क्या करते हैं वो गैरंटर से security deposit के तौर पे चेक्स ले ले लेते पोस्डेटर चेक्स अगर मालीजे जो करजदार है उसने अगर पैसा वापिस करने में कोई delay कर दिया या पैसा नहीं दे पाया तो जो पूस्डेटर जो है उसके गैरंटर के वो बैंक जो जो पायबल होगा section 133 के अंडर तो यही same question जो है यह honorable supreme court के सामने था ICDS Limited vs. Beena Shabir के case में, यह case सन 2002 का case है, यह case supreme court मैने से पहले करला high court के अंडर था और मैं वहां का थोड़ा brief बताने था हूँ, के सामने यह case था और section 133 को discuss करने के बाद में honorable high court of kerala ने यह बोला कि आप अगर section 133 का offense बनाना है check bounce का तो उसके लिए सबसे ज़रूरी महत्पपुन चीज यह है कि आपकी खुद की liability होनी चाहिए उस offense के अंदर और आप किसी payment का भुकतान आपको immediately करना है लेकिन क्यूंकि गारंटर का check जो है वह security deposit की तौर पर लिया जाता है और उसकी खुद की liability होती है ना ही उसको अपनी कोई liability के लिए immediately कोई payment का भुकतान करना है तो इसी के चलते हुए honorable high court of kerala ने बोला कि check bounce case नहीं बनेगा क्यूंकि section 133 के definition है जो उसके जो contours है जो उसकी boundaries है उसके अंदर ऐसा case नहीं आएगा तो उन्होंने जो पार्टी थी उन्होंने फिर बाद में जाके Supreme Court के अंदर SLP special e-petition file करी और उस special e-petition के तहेत honorable Supreme Court ने judgment दिया सबसे पहले तो honorable Supreme Court ने जो section 133 के इसको discuss करा और उसके दो phrases जो है दो terms जो है section की उन पर गौर्ड फर्मा है पहले तो जो term है वो है उसके पहले तीन शब्द जो section के पहले तीन शब्द है वो कहते है where any check और जो दूसरा जो phrase है दूसरे जो term है section का वो है debt और other liability तो honorable Supreme Court ने वोला कि जो ये दो phrases है जो terms है section 133 के अंदर ये पार्लेमेंट का intention बतायाता है कि section बनाते समय उनका क्या intention था किस-किस तरीके के checks और किस-किस तरीके के offenses इसके अंडर आ जाना चाहिए तो where any check का मतलब Supreme Court ने ये बताया कि पार्लेमेंट का intention ये था कि कोई भी check मतलब कियाने की पार्लेमेंट का ये मतलब था कि हर तरीकी का check section 133 के अंदर cover होना चाहिए और जो दूसरा टर्म था debt और other liability तो Supreme Court ने बोला कि पार्लेमेंट का intention debt or other liability से कहने का ये मतलब था कि चाहिए आप खुद का personal debt हो या कोई आपकी और liability हो तो उस तित्री के अंदर भी section 133 का जो provision है वो cover करेगा checks को so therefore Supreme Court ने बोला कि where any check और debt or other liability को हमें इखट्या कर पड़ेंगे तो इसका मतलब यह होता है कि section 133 को बहुत ही wide interpretation दी जाएगी और यह माना जाएगा कि हर तरीकी का check हो जाएगा चाहिए आप खुद personally liability देने के लिए या आप नहीं हो liable देने के लिए तो उस स्थिति के अंदर honorable Supreme Court ने जज्जमेंट के अंदर यह बोला कि जो गैरंटर जो एक पोस्ट चेक देता है security के तौर पे बैंक को या किसी financial institution को उसके इसके अंदर एक offense अंदर section 138 माना जाएगा और जो गैरंटर होगा वो personally liable होगा ऐसे स्थिति के है जिसमें relevant judgment और section को court किया है तो आप अगर पढ़ना चाहे तो पर सकते उसका link में description box में दे रहा हूं आशा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया हो नमस्ते जैहिंद वंदे मात्रम